नमस्कार दोस्तों, मैं हूं शिवम पांडे और आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल Trick point में। दोस्तों, आज हम लोग इस वीडियो में 2024 के महत्वपूर्ण महोत्सव, मेले एवं उत्सव को ट्रिक के माध्यम से याद करने वाले हैं। साथ ही साथ मैं आपको बता दूं कि पुस्तक व लेखक 2024 और योजना व संबंधित राज्य 2024 की वीडियो पहले से अपलोड हो चुकी है। तो अगर आप उस वीडियो को देखना चाहते हैं तो पहला तो प्लेलिस्ट बनी हुई है, आप वहां से देख सकते हैं। और दूसरा, जब आप इस वीडियो के लास्ट में पहुंचेंगे तो आपको थंबनेल देखने को मिल जाएगा। उस थंबनेल को अगर आप टच करेंगे तो वो वीडियो प्ले हो जाएगी। ठीक है, इसके अलावा मैं आपको एक सूचना दे दूं कि अभी हाल ही में मैंने Current affairs ट्रिक का एक नया चैनल बनाया है, जिस पर आपको Current affairs की सभी वीडियो फ्यूचर में मिलेंगी, तो आप उस चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। ठीक है, तो देरी ना करते हुए चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं अंतर्राष्ट्रीय गुब्बारा महोत्सव की, जो कि मनाया गया है तमिलनाडु में। तो यहाँ पर देखिए, तमिल को याद करने के लिए मैं क्या करता हूँ, तालीम, तालीम उर्दू शब्द है जिसका मतलब शिक्षा होता है, और गुब्बारा में आपको गवारा मतलब गवार शब्द मिल जाएगा। तो जाहिर सी बात है जो शिक्षा प्राप्त नहीं कर पाते वो गवार रह जाते हैं। तो आप ऐसे याद रखिएगा कि अंतर्राष्ट्रीय गुब्बारा महोत्सव जो है वो तमिलनाडु राज्य में मनाया गया है। इसके बाद अगला है वर्ष भर चलने वाला रामायण महोत्सव, जो कि दिल्ली में मनाया गया है। तो आसानी से याद हो जाएगा क्योंकि यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, वर्ष भर चलने वाला रामायण महोत्सव, मतलब कि वर्ष भर डेली चलेगा। डेली फॉर दिल्ली मतलब दिल्ली। तो आप ऐसे याद रखिएगा कि वर्ष भर चलने वाला रामायण महोत्सव जो है वो दिल्ली में मनाया गया है। फिर अगला है आत्मनिर्भर भारत उत्सव, जो कि नई दिल्ली में मनाया गया है। तो ये तो और भी आसानी से याद हो जाएगा क्योंकि यहाँ पर देखिए आत्मनिर्भर में आपको एक शब्द मिल जाएगा आत्म यानी आत्मा, और ये बोला जाता है कि जो आत्मा वो हमारे दिलों पर वास करती है, है ना। यही माना जाता है ना कि आत्मा हमारे दिल पर वास करती है, दिल फॉर नई दिल्ली। तो याद रखिएगा आत्मनिर्भर भारत उत्सव जो है ये नई दिल्ली में मनाया गया है। फिर अगला है चंदूबी उत्सव, जो कि असम में मनाया गया। तो चांद कहाँ होता है, आसमान में, आसमान फॉर असम और चांद फॉर चंदूबी। तो याद रखिएगा कि चंदूबी उत्सव जो है ये असम में मनाया गया क्योंकि जो चांद है वो डूबता कहाँ है, आसमान में। ठीक है, चांद आसमान में ही दिखता है तो कोई दिक्कत की बात नहीं है। अगला है गुणोत्सव 2024 और ये मनाया गया है असम में। तो कैसे याद होगा, गुणोत्सव में आपको गुड़ शब्द मिल जाएगा। गुड, गुड मतलब अच्छा, या फिर अगर अच्छे से भी अच्छा हो तो क्या बोलेंगे, औसम बोलेंगे। तो औसम फॉर असम। या फिर दूसरा तरीका है गुड़ जो कि खाया जाता है, है ना। तो गुड़ कैसा होता है, मीठा होता है। तो अगर कोई दे रहा है बढ़िया गुड़ तो आप बोलेंगे एकदम औसम है, है ना, इसका स्वाद औसम है। तो आप ऐसे भी याद रख सकते हैं कि गुड़ोत्सव 2024 जो है ये असम राज्य में मनाया गया है। इसके बाद अगला है 27वां राष्ट्रीय युवा महोत्सव, जो कि मनाया गया है महाराष्ट्र में। तो आपको पता है जो युवा है वो राष्ट्र के लिए क्या होते हैं, महान अस्त्र होते हैं, क्योंकि जिस राष्ट्र में जितने ज़्यादा युवा होंगे उस राष्ट्र के विकास होने के चांस उतने ज़्यादा होंगे। तो युवा जो है राष्ट्र के महान अस्त्र होते हैं, महान अस्त्र फॉर महाराष्ट्र। तो याद रखिएगा कि जो 27वां राष्ट्रीय युवा महोत्सव है ये महाराष्ट्र में मनाया गया है। ठीक है, महाराष्ट्र के नासिक में।
अगला है नौवां पक्के पागा हॉर्नबिल उत्सव, और ये मनाया गया है अरुणाचल प्रदेश में। अरुणाचल में आपको शब्द मिल जाएगा R U N, Arun, R U N run हो जाएगा, रन मतलब दौड़ना होता है। अब देखिए पक्के पागा, पक्के पागा को याद करने के लिए पके कर लेते हैं। पके क्या होते हैं? फल होते हैं। तो मान लीजिए आम का फल है तो बहुत सारे बच्चे होते हैं आम के नीचे बैठे होते हैं, जब भी वो पका हुआ होता है तो जैसे ही थोड़ी सी हवा चली तो मान लीजिए एक आम गिरा, तो सभी बच्चे क्या करते हैं, रन करने लगते हैं, और उनमें से कोई एक ही बच्चा होता है जो पके आम पा जाता है, तो बोलता है पका पा गया, है ना। क्यों पा गया? क्योंकि उसने अच्छा रन किया था। तो आप ऐसे याद रखिएगा कि नौवां पक्के पागा हॉर्नबिल उत्सव जो है वो अरुणाचल प्रदेश में मनाया गया है। ठीक है, पके आम पाने के लिए रन करना पड़ेगा। अगला है गोले मेला, जो कि मनाया गया है जम्मू कश्मीर में। तो गोले बारूद सबसे ज़्यादा कहाँ चलते थे पहले? जम्मू कश्मीर में आतंकवादी हमला होता रहता था। तो आप ऐसे याद रखिएगा गोले मेले जो हैं वो कहाँ आयोजित किया गया है? जम्मू कश्मीर में। ठीक है, इसके बाद अगला है डेजर्ट फेस्टिवल, जो कि राजस्थान के जैसलमेर में मनाया गया है। कैसे याद होगा? यहाँ पर देखिए डेजर्ट मतलब रेगिस्तान, रेगिस्तान राजस्थान दोनों मैच करते हैं, तो एक तो ये तरीका है। दूसरा जैसलमेर में आपको सॉल शब्द मिल जाएगा। आपको पता है जो रेगिस्तान का एरिया वो धीरे धीरे और भी बढ़ रहा है, ठीक है, रेत जो है पूरे भारत में धीरे धीरे आ रही है, फैल रही है उधर साइड से। तो क्या हो रहा है कि ये सॉल की तरह रेत बिछ जाती है, सॉल की तरह रेत बिछ जाती है, सॉल फॉर जैसलमेर। तो आप ऐसे याद रखिएगा डेजर्ट फेस्टिवल जो है ये जैसलमेर में मनाया गया है। वैसे मैंने आपको एक परियोजना बताया था केंद्र सरकार वाली वीडियो में, जिसमें मैंने आपको 2014 से लेकर 2023 तक की सभी योजनाओं को ट्रिक से भी याद करवाया था, डिटेल में भी बताया था। वह योजना थी अरावली ग्रीन वॉल परियोजना, है ना। तो मैंने आपको उसमें बताया था कि इसको रोकने के लिए, जिससे कि जो रेगिस्तान वाले एरिया है और ना बढ़े, तो ये योजना लाई गई थी। तो आप कमेंट करके बताइएगा वह योजना कब लॉन्च की गई थी और उसके तहत कितने किलोमीटर लंबा और कितने किलोमीटर चौड़ा पेड़ों की एक श्रृंखला बनाई जाएगी, ठीक है, या फिर पेड़ों का एक वॉल बनाया जाएगा। आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। इसके बाद हम लोग बात कर लेते हैं थाईपुसम त्यौहार की, जो कि तमिलनाडु में मनाया गया है। तो थाईपुसम को कर लेते हैं पाशम। पास करने के बाद तमिलनाडु में तालीम, तालीम मतलब शिक्षा, तो जाहिर सी बात है जिसके पास जितनी अच्छी तालीम होगी उतना जल्दी पास हो जाएगा। तो आप ऐसे याद रखिएगा थाईपुसम जो त्यौहार है वो तमिलनाडु में मनाया गया है। अगला है चौथा रूसोमा ऑरेंज फेस्टिवल, और ये मनाया गया है नागालैंड में। कैसे याद होगा? ऑरेंज में आपको शब्द मिल जाएगा रेंज, ऑरेंज, कोई बोला कि ऑरेंज, और नागालैंड में नागों की भूमि यानी नागों का लैंड मतलब नागों की भूमि है, तो जाहिर सी बात है अगर नागों की भूमि है तो उसके रेंज में कोई भी नहीं जाएगा। क्यों जाएगा? अगर किसी को जान अपनी प्यारी नहीं होगी तभी जाएगा। बाकी अगर नागों की भूमि है तो जाहिर सी बात है उनके रेंज में कोई नहीं जाएगा। तो आप ऐसे याद रखिए रेंज फॉर ऑरेंज, तो याद हो जाएगा फोर्थ रूसोमा ऑरेंज फेस्टिवल जो है नागालैंड में मनाया गया है।
अगला है अंतर्राष्ट्रीय ऊंट महोत्सव जो कि बीकानेर राजस्थान में मनाया गया है। तो ऊंट महोत्सव है तो जाहिर सी बात है ऊंट तो मेला करने आएंगे नहीं, तो क्या होता है इसमें ऊँटों की खरीद फरोख्त भी होती होगी, है ना, मतलब ऊँटों की बिक्री होती होगी। तो ऊँटों का बिकना, बिकना फॉर बीकानेर, तो याद रखिएगा अंतर्राष्ट्रीय ऊँट महोत्सव जो है वो बीकानेर राजस्थान में मनाया गया है। इसके बाद बात कर लेते हैं राहगीरे आनंद उत्सव की, जो कि मध्य प्रदेश के उज्जैन में मनाया गया है। तो राहगीरे को कर लेते हैं राह हीरे, मतलब राह में हीरे गिरे हुए हैं। तो जाहिर सी बात है अगर राह यानी रास्ते में हीरे गिरेंगे तो वहाँ पर उजाला हो जाएगा, हीरा चमकदार होता है तो उसमें प्रकाश पड़ेगी तो और ज़्यादा उजाला हो जाएगा, उजाला फॉर उज्जैन। और आपको पता है हीरा जो है मध्य प्रदेश में होता है, वैसे मध्य प्रदेश के पन्ना में पाया जाता है। तो आप ऐसे याद रखिएगा कि राहगीरे आनंद उत्सव जो है वो मध्य प्रदेश के उज्जैन में मनाया गया है। फिर अगला है first beach side startup festival जो कि मनाया गया है मंगलौर में। कैसे याद होगा, यहाँ पर देखिए बीच साइड, मतलब कोई बोल रहा है कि बीच से साइड हो जाओ, मतलब गली में कोई खड़ा होगा तो बोल रहे हैं गली में बीच से साइड हो जाओ, गली फॉर गलौर यानी मंगलौर। तो आप ऐसे याद रखिएगा कि first beach side startup fest जो है वो मंगलौर में मनाया गया है। अगला है सैंतीसवां सूरज कुंड शिल्प मेला जो कि काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है और ये मनाया गया है फरीदाबाद में, हमेशा ही मनाया जाता है। तो यहाँ पर देखिए सूरज कुंड, मतलब जो सूरज है कोई वो कुंड में गिर गया है। तो अगर कोई सूरज कुंड में गिर जाएगा तो जाहिर सी बात है वो फरियाद करेगा कि बचा लो बचा लो बचा लो, ऐसा बोलेगा ना, लोगों से फरियाद करेगा। तो फरियाद फॉर फरीदाबाद। तो याद रखिएगा सैंतीसवां सूरज कुंड शिल्प मेला जो है वो फरीदाबाद में मनाया गया है। फिर अगला जो उत्सव है वो है भारत रंग महोत्सव जो कि गुजरात में मनाया गया है। तो आपको पता है भारत में जब रंग का महोत्सव होता है, नहीं जब होली आता है तो जब लोग गुजरते हैं रास्ते में तो उनके ऊपर भी रंग डाल दिया जाता है, है ना, बोलते हैं ना बुरा ना मानो होली है, तो उनके ऊपर भी रंग डाल देते हैं, कोई भी भले ही रास्ते से किसी भी काम के लिए गुजरे। आपने भी ऐसा किया होगा कभी ना कभी शरारत जब बचपन में, तो आप ऐसे याद रखिएगा कि भारत रंग महोत्सव जो है गुजरात में मनाया गया है। अगला है दिव्य कला मेला जो कि अगरतला में मनाया गया है। तो कला तला, अगरतला कला, तो आप ऐसे याद रखिएगा दिव्य कला मेला जो है अगरतला में मनाया गया है। अगरतला कहाँ है? त्रिपुरा की राजधानी है, है ना, त्रिपुरा की राजधानी अगरतला है। तो त्रिपुरा अगर आपको याद रखना है तो दिव्य कला किनके पास है? त्रिपुरारी के पास है, ठीक है। त्रिपुरारी मतलब तीन देवों के पास है, ब्रह्मा विष्णु महेश सबके पास दिव्य कला है, तो ऐसे भी आप याद रख सकते हो। फिर अगला है सुशासन महोत्सव जो कि नई दिल्ली में मनाया गया है। तो शासन जो है देश का कहाँ से चलता है? नई दिल्ली से। तो याद रखिएगा सुशासन महोत्सव जो है कहाँ मनाया गया है? नई दिल्ली में। फिर अगला है दूसरा सरस आजीविका मेला जो कि मनाया गया है जम्मू कश्मीर में। सरस में आपको रस शब्द मिल जाएगा, रस पियेंगे मुंह से, जम्मू बोलेंगे जा मुंह में, है ना, रस को बोलेंगे जा मुंह में। तो आप ऐसे याद रखिएगा दूसरा सरस आजीविका मेला जो है वो जम्मू कश्मीर में मनाया गया है। फिर है दोस मोचे महोत्सव जो कि मनाया गया है लद्दाख में। तो दस मोजे कोई पहना तो जाहिर सी बात है बहुत ठंडी होगी, तो दस मोजे पहना और फिर जब सोएगा तो गद्दे ओढ़ के सोएगा, गद्दा फॉर लद्दाख, तो याद रखिएगा।
दो समोचे महोत्सव जो है लद्दाख में मनाया गया है। इसके बाद अगला है सुत्तूर यात्रा महोत्सव, जो कि कर्नाटक में मनाया गया है। तो सुत्तूर में यहाँ पर सोतू शब्द मिलेगा और सोने के लिए कौन प्रसिद्ध है? कुंभकर्ण, है ना। कुंभकर्ण को सोने का ही वरदान मिला था, छः महीने सोता था, एक दिन जागता था। तो सोने के लिए कुंभकर्ण फेमस था। कुंभकर्ण फॉर कर्नाटक, कर्ण कर्नाटक, तो याद रखिएगा सुत्तूर यात्रा महोत्सव कर्नाटक में मनाई गई है। अगला जो महोत्सव है वो है नागी पक्षी महोत्सव, जो कि बिहार में मनाया गया है। तो ऐसा समझिए नाग जो है पक्षी के पास पहुंच गया। आपने देखा होगा अक्सर पक्षी जब घोंसला पेड़ों में बनाते हैं तो नाग वहां पर खाने के लिए पहुंच जाते हैं, ठीक है, घोंसले में। तो नाग अगर घोंसले के पास यानी पक्षी के पास पहुंच गए हैं तो पक्षी क्या करता है, वो घोंसले से बाहर भाग जाता है। तो बाहर फॉर बिहार, तो याद रखिएगा नागी पक्षी महोत्सव जो है बिहार में मनाया गया है। फिर अगला है ग्यारहवां अंतर्राष्ट्रीय कठपुतली महोत्सव, जो कि चंडीगढ़ में मनाया गया है। तो यहाँ पर देखिए कठपुतली, पुतली को पत्नी कर लेते हैं, कठपत्नी, ठीक है। तो पत्नी को आपने देखा होगा बहुत बार ऐसा क्या होता है फिल्मों में दिखाया जाता है कि एकदम चंडी का रूप धारण कर लेती है पत्नी, है ना, गुस्से में। तो चंडी फॉर चंडीगढ़, तो याद रखिएगा ग्यारहवां अंतर्राष्ट्रीय कठपुतली महोत्सव जो है चंडीगढ़ में मनाया गया है। अगला है समक्का सरक्का मेदाराम जथारा महोत्सव, ये मनाया गया है तेलंगाना में। अब देखिए कैसे याद होगा, मेदाराम, मेदाराम को कर लेते हैं मैदाराम। तो मैदाराम का कुछ भी बने, समोसे बने, गुजिया बने, जलेबी बने, चाहे कुछ भी बने, लेकिन मैदाराम के लिए तेल चाहिए, ऑयल चाहिए। बिना ऑयल के मैदाराम से कुछ नहीं बनने वाला। तो तेल फॉर तेलंगाना, तो आप ऐसे याद रखिएगा कि ये जो त्यौहार है तेलंगाना में मनाया गया है। फिर अगला है केला उत्सव, जो कि मध्य प्रदेश में मनाया गया है। तो ये तो महत्वपूर्ण है, कैसे याद होगा, केला को कर लेते हैं कीला, केला कीला, और कीला और मध्य प्रदेश को मध्य यानी बीच की बात कर लेते हैं। तो आपको पता है बीच में जोड़ने का काम क्या करता है, कीला करता है, है ना। मान लीजिए कोई भी लकड़ी थोड़ी सी टूट गई है तो अगर उसमें सही तरीके से बीच में कीला मार दिया जाए तो बच जाएगा, है ना। तखत बनते हैं तो आपने देखा होगा ना, उनकी प्लाई में बीच में कीला मार दिया जाता है तो जुड़ जाते हैं। तो ऐसे ही कीला जो है मध्य में जोड़ने का काम करता है। तो आप ऐसे याद रखिएगा कि केला उत्सव जो है मध्य प्रदेश में मनाया गया है। वैसे भी छिलके के मध्य में केला होते हैं, ठीक है। फिर बात कर लेते हैं पर्पल फेस्ट की, ये नई दिल्ली में मनाया गया है। तो आपने एक गाना सुना ही होगा, पल पल दिल के पास, तो दिल फॉर दिल्ली, है ना, पल पल दिल के पास रहते हो, ऐसा करके गाना है ना। तो पर्पल फेस्ट जो है नई दिल्ली में मनाया गया है। तो इस तरीके से हम लोगों ने 2024 के अभी तक के महत्वपूर्ण महोत्सव में मेलों को ट्रिक के माध्यम से याद किया। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, और हाँ, अगर आप इसका एमसीक्यू टेस्ट सॉल्व करना चाहते हैं तो टेलीग्राम पर जाइए, सर्च करिए Trick point क्विज और ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिए, ठीक है। तो वहाँ पर आपको सभी वीडियो के फ्री में क्विज सॉल्व करवा दिए जाएंगे। और हाँ, अगर आप चाहते हो कि आपको इसकी पीडीएफ मिल जाए तो पीडीएफ के लिए टेलीग्राम में सर्च करिएगा Trick point, वहाँ पर आपको फ्री में पीडीएफ भी मिल जाएगी। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।